नमो नमः प्रिय छात्राः। संस्कृतकक्षायां भवतां स्वागतम्। नवमी कक्षायाः एकादशः पाठः, तस्य च पूर्वभागः अस्माभिः पठितम्। अयं पाठः पर्यावरण इति विषये लघुनिबन्धरूपेण वर्तते। बालकाः पर्यावरणम् अस्माकं कृते कियत् आवश्यकम्, अस्माकं जीवनस्य कृते च तस्य आवश्यकता कीदृशी अस्ति इति सर्वम् अस्माभिः पूर्वभागे विचारितम्। प्यारे बच्चों, हम सबने पर्यावरण के संबंध में इस लघु निबंध के अंतर्गत पर्यावरण हम सब के लिए सुरक्षित और स्वच्छ पवित्र होना कितना आवश्यक है, कितनी महत्ता है उसकी, इस संबंध में बहुत सारी चर्चा, बहुत विचार हमने किया था। उसके पश्चात अब हम पाठ को आगे बढ़ाते हैं। हमारे जीवन को पर्यावरण किस तरह से प्रभावित करता है, यह सारी चर्चा इस पाठ के अंतर्गत की जाएगी। भवन्तः ध्यानेन पश्यन्तु, शृण्वन्तु, पुनश्च श्रुत्वा पुनः पुनः अभ्यासं कुर्वन्तु। आप ध्यान से देखें, सुनें और सुनने के पश्चात बार-बार इसके अध्ययन के द्वारा इसका अभ्यास करें। यह पाठ प्यारे बच्चों दो अर्थों में पूर्ण होता है, एक भाषा के अर्थ में और दूसरा विचार के अर्थ में। पर्यावरण संरक्षण एक विचार है प्यारे बच्चों, जो बहुत महत्वपूर्ण विचार है, और ये भाषा भी है क्योंकि हमारी यह पाठ्य पुस्तक का हिस्सा है। अधुना पठामः। प्रकृतिकोपैः आतंकितो जनः किं कर्तुं प्रभवति? जलप्लावनैः, अग्निभयैः, भूकम्पैः, वात्याचक्रैः, उल्कापातादिभिश्च संतप्तस्य मानवस्य क्व मंगलम। प्यारे बच्चों, प्रदूषण रहित पर्यावरण हम सबको जीवन के सुख देता है, सद्विचार देता है, हमारा संकल्प दृढ़ होता है और हमें मंगलिक सामग्री प्राप्त होती है। यह चर्चा हमने की थी।
पुनः एकः प्रश्नः। अब एक प्रश्न इन्होंने उपस्थापित किया, प्रकृति कोपै आतंकितो जनः किम कर्तुम प्रभवति? प्रकृत्याः कोपै जब प्रकृति का कोप होता है, प्रकृति नाराज़ हो जाती है, और प्यारे बच्चों, जब प्रकृति नाराज़ हो जाती है, तब भूकंप हो या वात्याचक्र हो, जिसे बवंडर कहते हैं, तूफ़ान कहते हैं, अतिवृष्टि हो या अनावृष्टि हो, जीवन को सारी चीज़ें इतना प्रभावित करती हैं। इसलिए इन्होंने प्रश्न उपस्थापित किया कि प्रकृति कोपै आतंकितो जनः किम कर्तुम प्रभवति। प्रकृति का कोप जब होता है, प्रकृति का क्रोध जब हो जाता है, ऐसी स्थिति में प्रकृति पहुँच जाती है कि वह कुपित हो जाती है। ऐसी स्थिति में आतंकित हुआ, डरा हुआ, घबराया हुआ मनुष्य, जनः मनुष्य किम कर्तुम प्रभवति, क्या करने में, कर्तुम तुमुन प्रत्यय का प्रयोग है क्री धातु, क्या करने में प्रभवति सफल होता है, सक्षम होता है। यदा प्रकृति कुपिता भवति तस्य कोपेन भयेन पीड़ितः भयभीतः जनः किम कर्तुम प्रभवति, क्या कर सकता है, अर्थात कुछ भी करने में समर्थ नहीं होता। जलप्लावनै कथम कथम प्रकृति कुपिता भवति, तस्य प्रमाणम जलप्लावनै, जल का अधिक हो जाना जिसे हम कहते हैं बाढ़, जलप्लावनै बाढ़ के द्वारा, तृतीया विभक्ति का प्रयोग चल रहा है प्यारे बच्चों। प्रकृति का प्रकोप कभी बाढ़ के द्वारा, अग्नि भयई वनों में अग्नि के द्वारा, या बहुत अधिक उष्मा, बहुत अधिक गर्मी पड़ जाना अग्नि के भय के द्वारा, भूकंपई भूमि के कंप के द्वारा भूकंप आता है, आप जानते हैं इस देश में बहुत सारे भूकंप आए जिनमें से कुछ बहुत ही मनुष्य के जीवन को हानि पहुँचाने वाले थे, इसलिए भूमिकंपई भूकंपों के द्वारा, वात्याचक्रई, वात्याचक्र कहते हैं बवंडर, तूफान, हवा का जो चक्र बनता है जिसको बवंडर कहते हैं, उसके द्वारा, उल्कापातादिभिश्च उल्कापातम, उल्कापात कहते हैं आसमान से जो बिजली कड़क करके गिरती है उसे उल्कापात कहते हैं। जब बहुत अधिक तेज बिजली कड़कती है और धरती पर वह गिरती है तब वह भी कई बार मनुष्य और सामग्री को प्रभावित करती है, हानि पहुंचाती है। अतएव अत्र उक्तम उल्कापातादिभिश्च संतप्तस्य मानवस्य क्व मंगलम, क्व यानी कस्मिन् स्थाने, मंगलम शुभम, इन सारी चीज़ों से चाहे बाढ़ से हो, अग्नि भयेन वा भवेत्, भूकंपेन वा भवेत्, वात्याचक्रै वा भवेत्, उल्कापातेन वा भवेत्, एतैः आतंकितस्य जनस्य, संतप्तस्य, दुःखितस्य जनस्य कुत्रापि मंगलम न संभवति। कहीं भी इनसे प्रभावित मनुष्य का मंगल संभव नहीं है, क्योंकि हमको रहना तो इसी पृथ्वी पर है प्यारे बच्चों। अतएव वदति मानवस्य क्व मंगलम। अतएव अस्माभिः प्रकृतिः रक्षणीया। एतदर्थं येन भूमौ मानवस्य जीवनं सुरक्षितं भवेत्, सुखकरं भवेत्, जिससे धरती पर मनुष्य का जीवन सुखकर हो, सुखी हो। इसलिए अतएव, इसलिए ये भी संधि युक्त पद है बच्चों। अतएव इसलिए अस्माभि हम सबको, हम सबके द्वारा प्रकृति रक्षणीया, प्रकृति की रक्षा करनी चाहिए, प्रकृति की रक्षा की जानी चाहिए। रक्ष धातु अनियर प्रत्यय स्त्रीलिंग में रक्षणीया, रक्षा की जानी चाहिए। तेन च पर्यावरणम रक्षितम भविष्यति, तेन प्रकृति संरक्षणेन, तेन का अर्थ होता है उससे, किससे? प्रकृति के संरक्षण से। प्रकृति संरक्षणेन तेन पर्यावरणम रक्षितम भविष्यति। प्रकृति की सुरक्षा से ही पर्यावरण रक्षित होगा, पर्यावरण की रक्षा हो सकेगी। प्राचीन काले लोकमंगलाशंसिनः ऋषयो वने निवसन्ति स्म। प्राचीन काल में लोगों के हित की भावना रखने वाले लोक मंगल आशंसिनः, लोक यानी समाज, मंगल हित कल्याण, आशंसिन चाहने वाले, लोगों के भले की कामना करने वाले ऋषयः, संधि युक्त है पद बच्चों, विसर्ग संधि है, ऋषयः ऋषिगण वने निवसन्ति स्म, वन में निवास किया करते थे। हम जानते हैं वाल्मीकि ऋषि, भारद्वाज ऋषि, अगस्त्य ऋषि, ऐसे बहुत सारे ऋषि ते सर्वे वने एव निवसन्ति स्म, वन में निवास करते थे। यतो ही वने सुरक्षितम पर्यावरणम उपलभ्यते स्म। यतो ही क्योंकि जिससे, यतः ही जिससे ही निश्चयन के अर्थ में हो, निश्चय पूर्वक जिससे वन में सुरक्षितम पर्यावरणम, सुरक्षित भली प्रकार से रक्षित पर्यावरणम पर्यावरण उपलभ्यते स्म, प्राप्त होता था। ऋषि लोग वनों में इसलिए निवास किया करते थे प्यारे बच्चों, जिससे कि उनको भली प्रकार से स्वच्छ और शांत पर्यावरण उपलब्ध होता था, प्राप्त होता था। पर्यावरणम उपलभ्यते स्म संधि युक्त पद है। तत्र विविधा विहगाः कलकूजी श्रोत्र रसायनम ददति। तत्र कुत्र वने, यत्र ऋषयः वसन्ति स्म, उसी वन में जहाँ ऋषि लोग रहते थे, विविधा विहगाः, विविध प्रकार का पक्षिणः, विहगा खगाः पक्षिणः, पक्षी लोग, अनेक प्रकार के पक्षी तत्र कलकूजी स्वकलकूजनेन, अपने कलरव से, अपने कूजने से, चहचहाने से श्रोत्र रसायनम ददति, कानों को प्रिय लगने वाले रसायन को, आनंद को देते थे। भाषा का बहुत सुंदर प्रयोग हुआ प्यारे बच्चों यहाँ। कलकूजी श्रोत्र रसायनम ददति, अपने कल कूजन से, कलरव से कानों को रसायन दिया करते थे। रसायन यानी अमृत, जिसको सुख, जिसे सुन करके हमारे कानों को हमेशा प्रियता का अनुभव होता है। तदर्थम शब्दः प्रयुक्त कलकूजी श्रोत्र रसायनम, श्रोत्रम कर्णौ, कानों को प्रिय लगने वाला रसायन पक्षीगण वहां वनों में दिया करते थे। अतः ऋषयः वनेषु एव निवसन्ति स्म। सरितो गिरि निर्झराश्च अमृतस्वादु निर्मलम जलम प्रयच्छन्ति। वन में अन्यत् किम लभ्यते स्म, और क्या प्राप्त होता था? सरितः नदियां, सरितः नदियां, गिरि पर्वताः पहाड़, निर्झरा झरने। वन में नदियां, पहाड़ और झरने, बहुवचन का प्रयोग है। गिरि निर्झराश्च, गिरि निर्झराः च, गिरि और निर्झर, पहाड़ और झरने और नदियां। अमृत स्वादु निर्मलम जलम, अमृत इव स्वादु, अमृत के जैसे स्वादिष्ट, निर्मलम मल रहितम, मल से रहित यानी शुद्ध पवित्र, जलम प्रयच्छन्ति, जल पानी को प्रयच्छन्ति ददति देती थी। वहां वनों में नदियां, पहाड़ और झरने अमृत के समान स्वादिष्ट निर्मल जल को ऋषियों को प्राप्त कराते थे।
वृक्षालताश्च फलानि पुष्पाणि ईंधन काष्ठानि च बाहुल्येन समुपहरन्ति। वृक्षा वनेषु ये वृक्षा आसन और जंगलों में जो वृक्ष थे, लता जो लताएँ थी, फलानि पुष्पाणि, वृक्ष और लताएँ क्या क्या देते थे? फलानी, बहुवचन फलम फले फलानी, नपुंसकलिंग शब्द है। बहुत सारे फल, पुष्पाणी, बहुत सारे पुष्प यानी कुसुम, सुमन, फूल, बहुत सारे फूल, ईंधन काष्ठानी, ईंधनाय काष्ठानी, और जलाने के लिए भोजन, यज्ञ, पूजा आदि कर्मों के लिए जो काष्ठ की आवश्यकता होती थी, लकड़ी की आवश्यकता होती थी, तब वन में रहने वाले अत्यधिक प्रचुर वृक्ष और लताएँ उनको फल देते थे, फूल देते थे और ईंधन की लकड़ी भी बाहुल्येन प्रचुरता से बहुत अधिक समुपहरन्ति। प्राप्तम तत्पराः कारयन्ति अथवा उनको प्राप्त करवाते थे। वृक्ष और लताओं से उनको ये सारी चीज़ें प्राप्त होती थी। शीतल मंद सुगंध वन पवना औषध कल्पम प्राणवायुम वितरंती। अतीव शोभना भाषा, बहुत सुंदर भाषा का प्रयोग है प्यारे बच्चों। शीतल मंद सुगंध वन पवना, वनस्य पवनः कीदृशा आसीत्? जंगल की हवा कैसी होती थी? शीतल, शीतल होती थी। मंद, धीरे से बहने वाली, बयार जिसे कहते हैं, धीमे बहने वाली होती थी। सुगंध, सुगंध से युक्त होती थी, क्योंकि पुष्प बहुत अधिक होते थे। तो सुगंध वन पवना, वन की पवन, वनस्य पवनः, वन की जो पवन थी वह शीतल, मंद और सुगंध से भरपूर होती थी। औषध कल्पम प्राणवायुम वितरंती, इतनी सुगंधित थी कि औषध कल्पम, औषध के जैसी थी। औषध कल्पम औषधम इव, औषध के जैसी, दवाई के जैसी थी। प्राणवायु वितरंती, कैसी प्राणवायु, जिसे आज की भाषा में आप ऑक्सीजन कहते हैं प्यारे बच्चों, उसे प्राणवायु कहा जाता है। तो कैसी प्राणवायु का वितरण होता था वन में, कैसी प्राणवायु उपलब्ध होती थी, जो जीवन को देने वाली होती थी, जो वन के वृक्षों से, पुष्पों से, फलों से सुगंधित होती थी। तत्सर्वं तत्र वने प्राप्यते स्म। अतएव अस्माकं पूर्वजाः ऋषयः तत्र वनेषु एव निवसन्ति स्म। परन्तु स्वार्थान्धो मानवः तदेव पर्यावरणम् अद्य नाशयति।
यहाँ एक नई समस्या की ओर हमारा ध्यान आकर्षित किया जा रहा है प्यारे बच्चों। तत्सर्वम अस्माभि प्राप्यते, वह सब कुछ हमको प्राप्त होता था, परंतु स्वार्थ अंध, स्वार्थे न अंध, अपने स्वार्थ के कारण अंधे हुए मानव मानव ने तदेव उसी तत् एव उसी ही पर्यावरणम पर्यावरण को अद्य आज नाशयति नष्ट कर रहा है। अपने स्वार्थ में अंधा होकर के मनुष्य आज उसी पर्यावरण को नष्ट कर रहा है जिस पर्यावरण से उसे प्राणवायु और नया जीवन प्राप्त होता था। स्वल्प लाभाय जना बहुमूल्यानि वस्तूनि नाशयन्ति। स्वल्प लाभाय सुअल्प थोड़े से, छोटे से, अल्प छोटा, सुअल्प बहुत छोटे से, लाभाय लाभ के लिए, जना लोग, बहुमूल्यानि वस्तूनि बहुत मूल्य है जिनका, बहुमूल्य जिसको हिंदी में भी कहते हैं, छोटे से लाभ के लिए अद्यत्वे जनाः आजकल लोग बहुमूल्यानि वस्तूनि नाशयन्ति, बहुमूल्य वस्तुओं को नाश कर रहे हैं, नष्ट कर रहे हैं। जनाः यंत्रागाराणां विषाक्तं जलं नद्यां निपातयन्ति। लोग जनाः यंत्रागाराणां, यंत्राणाम आगाराः फैक्ट्री जहां पर यंत्र रखे जाते हैं, जो कारखाने हैं जहां पर बहुत सारे यंत्र होते हैं उसको यंत्रागार कहते हैं। आगारम गृहम, आगार यानी घर, यंत्राणाम आगाराः जहां पर बहुत सारे यंत्र हैं, विषाक्तम जलम विष से अक्त, अक्त यानी युक्त, जहर से युक्त यानी जहरीला पानी नद्याम निपातयन्ति नदी में गिराते हैं। लोग यंत्रागारों के जहरीले पानी को नदी में गिरा देते हैं। तेन मत्स्यादीनां जलचराणां च क्षणेनैव नाशो भवति। तेन उससे विषाक्त जल से मत्स्य आदीनां मछली आदि, मत्स्य आदीनां संधि, मछली आदि जलचराणाम जो जल में विचरण करने वाले हैं, जले चरंती थी जल में जो विचरण करते हैं, उनका क्षणेन एव एक क्षण में ही, क्षणेन एव ये भी संधि युक्त पद है प्यारे बच्चों, क्षणेन एव एक क्षण में ही नाश भवति, उनका नाश हो जाता है। विषाक्त जल से मछली आदि जलचर एक क्षण में ही मर जाते हैं। नदी जलमपि तत् सर्वथा अपेयम जायते, तत् नदी जलम वह नदी का पानी जिसे विषाक्त कर दिया गया है कारखानों के विषैले जल को डालकर, सर्वथा एकदम अपेयम न पेयम अपेयम न पीने योग्य जायते हो जाता है। नदी का पानी भी एकदम अपेय हो जाता है।
मानवा व्यापार वर्धनाय वन वृक्षान निर्विवेकम छिन्दन्ति। मानवाः मनुष्य लोग व्यापार वर्धनाय अपने कार्य को, अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए। वन वृक्षान जंगल के वृक्षों को, वनस्य वृक्षान जंगल के वृक्षों को निर्विवेकम, विवेकेन रहितम, बिना विचार, विवेक कहते हैं अच्छे और बुरे के चिंतन की क्षमता, निर्विवेक बिना विचार पूर्वक छिंदंती काट डालते हैं। लोग, मनुष्य लोग अपने व्यापार को बढ़ाने के लिए जंगल के वृक्षों को बिना विचार किए काट रहे हैं। तस्मात् अवृष्टि प्रवर्धते, तस्मात् कारणात् इसीलिए अवृष्टि, वृष्टि का अभाव, वर्षा का न होना प्रवर्धते बढ़ता चला जाता है। वन पशवश्च शरण रहिता ग्रामेषु उपद्रवम विदधति। वन पशवः, वन में रहने वाले पशु, वने निवसन्तः पशवः, वन में रहने वाले पशु शरण रहिता, जब वृक्ष काट दिए जाएँगे और जंगल कम हो जाएँगे तो जो वन पशु हैं वो शरण रहित हो जाएँगे, उनकी जो आश्रय स्थली है, उनका जो निवास स्थान है वह कम हो जाएगा। तो शरण रहित होकर, उनके स्थान से हीन होकर के वन पशु क्या करेंगे? ग्रामेशु उपद्रवम विधति, वो गाँव में आ रहे हैं और गाँव में आकर के उपद्रव कर रहे हैं। उपद्रवम कष्ट आक्रमण। हम बार बार यह सुनते हैं कि जंगली जानवर गाँव में आकर के प्रभावित कर रहे हैं, जीवन को आक्रमण कर रहे हैं। कहीं हाथी आ जाते हैं, कहीं चीते आ जाते हैं, कहीं शेर आ जाते हैं, ऐसा हम अनेक बार सुनते हैं। किमर्थम? यतो ही ते शरण रहिता भवन्ति। किमर्थम शरण रहिता भवन्ति? वृक्षाणाम कर्तनेन। पेड़ों के काटने से वो शरण रहित हो रहे हैं और फिर वो गाँव में आकर के उपद्रव कर रहे हैं। शुद्ध वायुरपि वृक्ष कर्तनात् संकटापन्नो जायते। जो शुद्ध हवा है, वृक्षों के कर्तन से, वृक्षों के काटने से संकटापन्न, संकटम आपन्न आपन्न प्राप्त, द्वितीय विभक्ति का प्रयोग है प्यारे बच्चों। वृक्षों के अधिक काटने से शुद्ध वायु का भी संकट उत्पन्न हो गया है। एवं ही स्वार्थांध मानवै विकृतिमुपगता प्रकृति एव सर्वेषां विनाशकर्त्री भवति। एवं ही, एवं प्रकारेण, इसी तरह स्वार्थ अंध मानवै, स्वार्थ से अंधे हुए मानवों के द्वारा विकृतिम उपगता, विकृत की गई, अशुद्ध की गई, प्रकृति एव, प्रकृति ही सर्वेषां विनाशकर्त्री भवति, सबका विनाश करने वाली हो गई है। अर्थात यतो ही मानवः प्रकृत्याः दुरुपयोगः करोति, अतएव प्रकृति अपि सर्वेषां मानवानां विनाशाय एव प्रभवति, विनाशाय एव गच्छति। इस तरह नजर आता है कि प्रकृति के दुरुपयोग के कारण प्रकृति सभी मानवों के विनाश के लिए सन्नद्ध नजर आती है। विकृतिमुपगते पर्यावरणे विविधाः रोगाः भीषण समस्याश्च संभवन्ति। विकृतिम उपगते, उपगते प्राप्ते, विकृतिम उपगते विकृत हो जाने पर, खराब हो जाने पर, पर्यावरणे पर्यावरण के विविधाः रोगा विविध प्रकार के रोग, भीषण समस्याश्च संभवन्ति और भीषण समस्याएँ हो जाएँगी, भीषण भयंकर, भयंकर समस्याएँ संभवन्ति संभव होंगी। अर्थात जब प्रकृति विकृत हो जाएगी तब बहुत सारे रोग और मनुष्य जीवन के लिए बहुत सारी भीषण भयंकर समस्याएँ हो जाएँगी। तत्सर्वमिदानीं चिंतनीयं प्रतिभाति, तत्सर्वम वह सब कुछ, इदानीम इस समय, इदानीम अधुना, अधुना तत्सर्वम चिंतनीयम, अब उस सब के बारे में हमको विचार करना है। प्रतिभाति ऐसा प्रतीत होता है, ऐसा समय आ गया है, यत अधुना अस्माभिः तत्सर्वमेव विचारणीयम येन मानव जीवनम सुरक्षितम भवेत्। उस सब के ऊपर विचार करना है। धर्मो रक्षति रक्षितः इत्यार्ष वचनम। आर्ष ऋषि, ऋषि भी उक्तम वचनम आर्ष वचनम। ऋषियों के द्वारा जो कहा गया वचन है उसे आर्ष वचन कहते हैं प्यारे बच्चों। आर्ष वचन क्या है? धर्मो रक्षति रक्षितः। धर्म धर्म को रक्षितः रक्षा किए जाने पर, यदि धर्म की रक्षा किए जाए तो, तो रक्षति, तब धर्म रक्षा करता है। यह मनुस्मृति के श्लोक का अंश है प्यारे बच्चों। धर्म एव हतो हंति धर्मो रक्षति रक्षितः, यह श्लोक की पूरी पंक्ति है। धर्मो रक्षति रक्षितः, रक्षितः धर्मः रक्षति, रक्षा किया गया धर्म हमारी रक्षा करेगा। अगर हम धर्म की रक्षा करेंगे वह हमारी रक्षा करेगा। पर्यावरण रक्षणमपि धर्मस्यैव अंगमिति ऋषयः प्रतिपादितवन्तः।
पर्यावरण रक्षणम, पर्यावरण की रक्षा भी, अपि भी। धर्मस्य एव अंगम, धर्म का ही अंग है। धर्मस्य एव अंगम इति संधि है, धर्म का ही अंग है। इति ऋषयः, ऐसा हमारे ऋषियों ने प्रतिपादित किया, निश्चित किया। क्योंकि धर्म की रक्षा करने पर हमारा जीवन रक्षित होगा, अतः ऋषियों ने प्रकृति के संरक्षण को धर्म की रक्षा के साथ जोड़ करके स्वीकार किया। अतएव वापी कूप तड़ागादि निर्माणम देवायतन विश्राम गृहादि स्थापनम च। अतएव इसलिए वापी बावड़ी, राजस्थान में होती है ना पानी पीने के लिए बावड़ियां, वापी बावड़ी, कूप कुएं, तड़ाग तालाब आदि निर्माण, देवायतन देवानाम आयतनम मंदिर जिसको कहते हैं, देवताओं का घर, विश्राम गृहादि स्थापनम च, और विश्राम गृह आदि धर्मशाला, विश्राम गृह जहां यात्री यात्रा करते हुए विश्राम कर सकें, इन सब की स्थापना को धर्म सिद्धे स्रोतो रूपेण अंगीकृतम। यह सारे कार्य, इन सब का निर्माण धर्म की सिद्धि का एक स्रोत है, एक आधार है। यानी अगर हमको धर्म अर्जित करना है तभी वापी कूप ताड़ागादि निर्माणम, देवायतनम निर्माणम, विश्राम गृह निर्माणम धर्म सिद्धे स्रोतो रूपेण स्वीकृतम, अंगीकृतम, स्वीकृतम। कुक्कुर सूकर सर्प नकुलादि स्थलचराः मत्स्य कच्छप मकर प्रभृतयः जलचराश्च अपि रक्षणीयाः। कुक्कुर श्वान कुत्ता जिसको हम कहते हैं, सूकर सुअर, सर्प सांप, नकुल आदि और नेवले आदि, स्थल चराहा स्थल पर विचरण करने वाले, स्थल पर विचरण करने वाले कुत्ते, सुअर, सांप और नेवले आदि। मत्स्य मछली, कच्छप कछुआ, मकर मगरमच्छ प्रभृतयः जलचरा, जल में निवास करने वाले, जल में विचरण करने वाले मछली, कछुए और मगरमच्छ आदि। अपि रक्षणीय, तेषाम अपि अस्माभिः रक्षा करणीया, उनकी भी हमको रक्षा करनी है। अनियर प्रत्यय, रक्ष धातु अनियर प्रत्यय स्त्रीलिंग रक्षणीय अथवा पुल्लिंग में बहुवचन। यतः ते स्थलमलानाम अपनोदिनः, यतः जिससे, क्योंकि, क्यों उनकी रक्षा करनी है? यतः क्योंकि ते, ये सभी पशु और जलचर, ये स्थल और जलचर स्थल मलानाम अपनोदिन। स्थल का जो मल है, मल कहते हैं अशुद्धि, जो स्थल में अशुद्धि हो गई है, गंदगी है, अपनोदिन, उसको दूर करने वाले हैं। सुअर, सांप, नकुला, नकुल, कुत्ते आदि ये स्थलचर और मछली, कछुआ, मगरमच्छ आदि ये जलचर, ये मल को दूर करने वाले हैं। जलमलानाम अपहारिणश्च, और पानी के मल को जलमलानाम, जल में जो मल हो जाता है, अशुद्धि हो जाती है, अपवित्रता हो जाती है, उसको दूर करने वाले, अपहारिण, दूर करने वाले। प्रकृति रक्षया एव लोक रक्षा संभवति इत्यत्र नास्ति संशयः। प्रकृतेः रक्षया, प्रकृति की रक्षा से ही, तृतीया विभक्ति रक्षया एव ही लोक रक्षा संभवति, लोगों की रक्षा, संसार की रक्षा, प्राणी मात्र की रक्षा संभवती, संभव हो सकती है। इति अत्र यण संधि, यहाँ पर इस बात में, इति अत्र इस बात में नास्ति संशयः, संशयः संदेह नास्ति नहीं है। वदति यत् प्रकृतेः संरक्षणेन एव लोक संरक्षणं संभवति। प्रकृति की संरक्षण से ही धरती पर मानव जाति का अथवा प्राणी मात्र का संरक्षण संभव है। एतत् सर्वम् अस्मिन् निबंधे वर्णितमस्ति। प्रिय छात्राः, अद्यत्वे पर्यावरणम् अस्माकं कृते महत्वपूर्णं स्थानम् आदधाति। अतः अस्माभिः निबन्धं पठित्वा पर्यावरणरक्षायै सन्नद्धः भवितव्यम्। अथ च अत्र प्रयुक्तशब्दानाम् एका सूची निर्मापयितव्या। तत्र च पुनः पुनः अभ्यासेन भाषायाः अभ्यासः सम्यक्तया भविष्यति। बच्चों, इस पाठ में जो नूतन पद आए हैं उनकी एक सूची बना करके हम अभ्यास करें। यह पाठ हमको जहाँ मन से प्रेरित करता है प्रकृति के संरक्षण के लिए, वहीं यहाँ प्रयुक्त भाषा हमको भाषा के प्रति, भाषा शिक्षण के प्रति भी आकर्षित करती है। आपको यह पाठ बहुत रुचिकर और बहुत उपादेय प्रतीत होगा जीवन में। आप इसका अभ्यास कीजिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद प्यारे बच्चों। पुनः मिलामः।